इन दिनों एक और न्यूज सुर्खी में चल रही है और वो है कोयला gasification. Exam point of view से, आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टर्म को कहा जाता है coal gasification. Coal gasification क्या है ये सुर्खी, आइए चर्चा करते हैं। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर थ्री के टेक्नोलॉजी वाले पार्ट से यह न्यूज बिलोंग करती है, इसलिए थोड़ा इसे सिंसियरली सुनने का प्रयास करिएगा। चलिए जानते हैं क्या है साथियों। हाल ही में कोयला मंत्रालय ने 100 मैट्रिक टन कोयला गैसीकरण का लक्ष्य प्राप्त करने का एक नेशनल मिशन दस्तावेज यानी ड्राफ्ट तैयार किया है। सरकार का लक्ष्य है कि वो 2030 तक कोयले का गैसिफिकेशन करके 100 मिलियन टन सिंथेटिक गैस यानी कि कोल गैस प्राप्त कर लेगी। अब क्या होता है कोल गैस और क्या करने वाली है सरकार, यह हम आपको समझाएंगे, क्योंकि इसके लिए ड्राफ्ट पॉलिसी तैयार हो चुकी है। सरकार ने 100 मिलियन टन गैस प्राप्त करने का जो लक्ष्य है वो जगजाहिर कर दिया है। कोयले की गैसिफिकेशन से यह चीज प्राप्त की जानी है। तो coal gasification क्या है, आइए मैं आप लोगों को यह बात समझाने का प्रयास करता हूं। सरल रूप से समझना हो तो थोड़ी सी जानकारी बेसिक रूप से समझिएगा। साथियों, असल में जब भी मैं आपको बोलता हूं कोयला, तो बड़ा सवाल बनता है कि सर कोयला होता क्या है? हमने कहा भाई कोयला कोयला होता है। बोले नहीं, कोयले के अंदर आफ्टर ऑल होता क्या है? हमने कहा कोयले के अंदर हाइड्रोकार्बन होता है। हाइड्रोकार्बन का मतलब कार्बन और हाइड्रोजन विभिन्न मात्राओं में उपस्थित होते हैं कोयले के अंदर। कई बार कोयले को आप लोगों ने कार्बन के अपर रूपों के रूप में भी पढ़ा है, एलोट्रॉप्स। बोले सर कोयले के अंदर तो हमने डायमंड, वो कार्बन के अंदर तो डायमंड, ग्रेफाइट, फुलरीन ये सब पढ़े हैं। यानी कार्बन एक जगह पर और पाया जाता है जिसको आप कोयला, और कोयले से ही आप अच्छे रूप के रूप में जिसके पास प्रॉपर डायमेंशंस उपस्थित हैं वहां पर आप डायमंड पढ़ लेते हैं। एनीवे, फिलहाल के मैं कोयले के ऊपर ही केंद्रित करता हूं। आप सबको मालूम है कि जब कोयले को जलाया जाता है तो कोयले को जलाने पर ऊर्जा की प्राप्ति होती है, एनर्जी की प्राप्ति होती है। सिंपल बेसिक साइंस है। कोयले को जलाने से ऊर्जा की प्राप्ति क्यों होती है, इसके बारे में अगर मैं थोड़ी सी साइंस आपसे डिस्कस करूं तो कंसेप्ट यह है कि कार्बन और हाइड्रोजन जब एक साथ उपस्थित होते हैं तो इन्हें जलाने से कार्बन डाइऑक्साइड और H2O की प्राप्ति होती है। आप पूछेंगे इस प्रक्रिया के अंदर ऑक्सीजन कहां से पैदा हो गया महाराज, ऑक्सीजन कहां से पैदा हो गया? तो आंसर है कि ऑक्सीजन जलाने के लिए जरूरी होता है। जब भी आप ये शब्द यूज करते हैं कि जल जल के धुआं हो रहे हैं, तो असल में धुआं करने में जो सबसे ज्यादा काम में आ रही चीज है उसका नाम ऑक्सीजन है। यानी हाइड्रोकार्बन को जलाने में जो चीज सबसे ज्यादा उपयोग में आती है वो ऑक्सीजन है। और ऑक्सीजन का उपयोग करने से एनर्जी बाहर निकलती है जो आपको हीट के रूप में फील होती है। जब हम कोयला जलाते हैं तो जो गर्मी आपको फील होती है वो असल में ऑक्सीजन के ट्रीटमेंट के बाद में जो CO2 और H2O बचा, उसके बाद जो निकली हुई हीट है वो आपको एहसास होती है। साथियों, होता क्या है कि यदि मुझे कोयले से बिजली पैदा करनी है तो मैं इसी निकली हुई ऊर्जा को पानी गर्म करने के अंदर उपयोग में ले लेता हूं। जैसे आप में से बहुत सारे साथियों ने कोल गै कोल थर्मल पावर प्लांट का नाम सुना होगा। थर्मल पावर प्लांट, मैंने कल भी आप लोगों को छत्तीसगढ़ का एक केस बताया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि हसदेव अरण्य नामक छत्तीसगढ़ के अंदर जंगल है जो बिजली उत्पादन के लिए काटे जा रहे हैं। तो जो बिजली उत्पादन के लिए कोयला काम में लेते हैं उसका उपयोग क्या होता है? कोयले का उपयोग यही होता है कि कोयले को जलाया जाता है, उसके जलाने से जो एनर्जी बाहर निकलती है उससे पानी गर्म किया जाता है। गर्म पानी से भाप बनती है, जो भाप बनती है उस भाप से टरबाइन घुमाया जाता है और जब टरबाइन घूमता है तो टरबाइन घूमने से बिजली का उत्पादन होता है। अधिकांश भारत की बिजली आज भी कोयले को जलाकर बाद में पानी को गर्म करके जो गैस बनकर आती है उस गैस के दम पर टरबाइन घुमा करके ही बिजली का उत्पादन भारत में होता है। इसे ही कोल थर्मल पावर प्लांट कहा जाता है। बोले ये बात क्यों बता रहे हो? हमने कहा मैं इसलिए बता रहा हूं कि बेचारे कोयले के जीवन का क्या हुआ। बोले कोयले के जीवन का यही हुआ कि जल जल के इसने गर्मी निकाली। भाई इसकी गर्मी का उपयोग क्या हुआ? बोले सर इसकी गर्मी का उपयोग पानी गर्म करने में आया। मैंने कहा पानी तो किसी और चीज से भी गर्म कर लेते। बोले जैसे? मैंने कहा पानी गर्म करने के लिए आप चाहते तो न्यूक्लियर रिएक्टर चला लेते। बोले न्यूक्लियर रिएक्टर? हमने कहा बिल्कुल, आप चाहते तो यूरोन यूरेनियम जो होता है उसके अंदर नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया कराते, जो ऊर्जा बाहर निकलती उस ऊर्जा से जो पानी है उसको गर्म कर लेते। बोले हाँ ये भी सही है। मैंने कहा और भी एक तरीका था हमारे पास। बोले क्या था? हमने कहा एक काम करते, जो गर्मी ही तो चाहिए ना आपको, तो जो सूरज की तरफ से रोशनी आती है उससे पानी गर्म कर लेते। यानी आपके पास पानी को गर्म करने के कई साधन उपलब्ध थे। इस बात को जब कोयले को यह बात पता चली कि साहब मेरा तो ऑप्शन इस दुनिया में उपलब्ध है कि लोग मुझसे जो गर्मी ले रहे हैं वो तो यूरेनियम से भी ले सकते हैं, वो तो सोलर पावर प्लांट से भी ले सकते हैं। कोयला इस बात को जान के और काला हो गया। उसने कहा यह तो बहुत बुरा मेरे साथ हुआ। कोयले ने कहा कि अब तो मैं धरती से बाहर ही नहीं निकलूंगा, मैं धरती में ही दब के अपनी जान दे दूंगा। कोयले की यह व्यथा जब वैज्ञानिकों ने सुनी तो वैज्ञानिकों से रहा नहीं गया। कोयले के पास वैज्ञानिक गए और समझाया, कोयला भैया ऐसे मत डरिए, आपका भी कुछ भला हो जाएगा। उसने कहा क्या भला हो जाएगा यार, कोई उपयोग ही नहीं है मेरा तो। कोई कहता है कोयला जला के पानी गर्म कर लेंगे, कोई कहता है लकड़ी जला के पानी गर्म कर लेंगे, कोई कहता है यूरेनियम जला के पानी गर्म कर लेंगे। कोई वैल्यू है कि मेरी ऐसी धरती पे मैं पैदा हुआ? फिर वैज्ञानिकों ने कहा कि नहीं, इसकी वैल्यू तो है, बस इसको याद दिलाने की आवश्यकता है। जैसे हनुमान जी को उनकी पावर याद दिलाई जाती है, ऐसे कोयले को उसकी पावर याद दिलाते हैं। बोले बताओ क्या करें? बोले कोयला तुम्हारे अंदर एक जबरदस्त पावर है। बोले क्या? तुम्हारे अंदर ऐसी पावर है कि तुम्हारे में से अगर हाइड्रोजन अलग कर लिया जाए, बोले हाँ तो हाइड्रोजन अलग कर लिया जाए और तुम्हारे कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड में ना बदलने दिया जाए। बोले मतलब? बोले मतलब यह है कि तुम कार्बन मोनोऑक्साइड में ही रह जाओ और दूसरा अपने हाइड्रोजन को अपने में से अलग कर दो। तो बोले फिर? बोले फिर तो तुम समझो कि तुम इतनी गजब की चीज बन गए कि हर आदमी तुम पर ही दाव लगाएगा। बोले फिर ये क्या बन गया? बोले ये जो तुमने बना दिया ना बेटा, इसको कहते हैं सिंथेटिक गैस। बोले सिंथेटिक गैस थोड़ा नाम बड़ा लग रहा है, बोले छोटी भाषा में इसको कह दो सिन गैस। बोले अच्छा ये सिन गैस है क्या? बोले हाँ। बोले ये क्या काम आती है ये? अरे बेटा तुमने तो समझो अडानी अंबानी के घर में जो है वो घी के दिए जला दिए। बोले कैसे? बोले बेटा यहां पे तुमने अपने में से जो हाइड्रोजन निकाली है ना, वो भारत सरकार की भविष्य की संभावनाओं को लेकर के एकदम चार चांद लगा देती है। भविष्य की संभावनाएं क्या हैं भारत सरकार की? भारत सरकार हाइड्रोजन को लेकर के हाइड्रोजन नीति जारी कर चुकी है और भारत सरकार का तो मानना ही है कि भविष्य में हमें फ्यूल के रूप में हाइड्रोजन का भी उपयोग लेना है। तो तुम तो यार गजब काम की चीज निकल गए। अब जाओ और वापस से जाकर के इस न्यूक्लियर रिएक्टर से कहो कि अगर तेरे में दम हो तो हाइड्रोजन निकाल के दिखा। सोलर एनर्जी के पास जाओ और कहो कि तेरे में दम हो तो हाइड्रोजन निकाल के दिखा। शर्म आ जाएंगे वो। बोले हाँ यार ये तो बात आपने सही कही। बोले सर फिर भी एक बात बताओ, अब आपने मेरा उपयोग हाइड्रोजन बनाने में तो कर दिया, लेकिन मैं तो यूजलेस हो गया। मेरी तो असली पहचान मेरी गर्मी थी, आपने तो वो छीन ली। अरे बोले भक्त पागल है क्या, तेरी गर्मी तो आज भी विद्यमान है। बोले कैसे? बोले तू अपने आप में अगर अब भी आग लगाएगा तो भी गजब एनर्जी पैदा होगी। बोले क्या बात कर रहे हो? बोले हाँ, तेरे अंदर तो अब इतनी गर्मी पैदा होगी कि जो तू पहले गर्मी पैदा करता था ना, कार्बन और हाइड्रोजन मिलके, अब वाली जो गर्मी है वो ज्यादा होगी। बोले वो क्यों? क्योंकि तेरे साथ में अब कोई कैरियर नहीं है, अकेला है, तू फट से जल जाएगा। बोले अच्छा, तो बोले मेरा उपयोग और ज्यादा स्टैंडर्ड का हो जाएगा। बोले हाँ भाई, अभी तक तो तेरा काम केवल पानी गर्म करने में हो रहा था। बोले अब क्या गर्म करोगे? अरे तेरे में तो इतनी गर्मी हो गई कि तू चाहेगा ना तो लोहे को पिघला देगा। बोले क्या बात कर रहे हो? बोले हाँ, तू तो लोहे को पिघला सकता है, तेरे अंदर इतनी गर्मी हो गई और तेरे को लोहे को जब पिघला देगा तो तू स्टील बना के दे सकता है। बोले क्या बात कर रहे हो? बोले स्टील इंडस्ट्री का तू तो वो हो गया, अब तो बहुत तगड़ा आदमी बन गया। भाई साहब मान ही नहीं रहा कोयला, कोयला तो मतलब अब ऐसा है कि धरती से बाहर भी नहीं निकलूंगा और निकलूंगा तो लोहा पिघाल दूंगा, मतलब एक अलग ही लेवल पे कोयले की स्टैंड वो सेट हो गई, मामला सेट हो गया। और रही सही जो कसर है वो भारत सरकार ने पूरी कर दी। क्या कहा भारत सरकार ने पूरी कर दी? भारत सरकार ने कह दिया कि कोयले तू तो धरती पे पड़ा रहे अंदर ही, तेरे से तो बस गैस ही निकाल लेंगे हम, बस कौन सी गैस निकाल लेंगे साहब? बोले सिन गैस निकाल लेंगे तेरे में से 100 मिलियन टन, तो धरती में पड़ा रहे, ऊपर से ऑक्सीजन भेज भेज के हम गर्म मार मसाला मार के तेरे में से सीओ और H2 निकालते रहेंगे। कोयले की वैल्यू बढ़ गई साहब, कोयला मा ही नहीं रहा इस समय, कोयला समझ रहा है कि मैं हो गया धरती का राजा। फिर किसी ने कहा कि अरे तेरे को पता नहीं तेरा क्या यूज और हो सकता है। बोले हाँ बताओ यार, अब तो तुम मेरी शक्ति याद दिलाओ, मैं भी क्या लंका जा सकता हूं? बोले बिल्कुल। बोले तू अपने अंदर से हाइड्रोजन जो है ना, इसको नाइट्रोजन के साथ मिला दे और फिर देख, मतलब लोग तेरे को एकदम अधर लिए घूमेंगे। बोले क्यों? अरे तू बोले अमोनिया बनाएगा। बोले अमोनिया, बोले इसका क्या यूज है? अरे पागल हो गया है, मोदी जी ने अभी प्लांट लगाया तेरे लिए नैनो यूरिया का, मतलब यूं समझ ले कि तू भारत के लिए उम्मीद की किरण लेके आया है। बोले क्या बात कर रहे हो? बोले पर्यावरण में नाइट्रोजन तो भर भर के है, दिक्कत तो हाइड्रोजन की थी, तू तो हाइड्रोजन का सोर्स हो गया। बोले फिर हाइड्रोजन और नाइट्रोजन मिलके अमोनिया, और अमोनिया जो है वो तो यूरिया में कन्वर्ट हो ही जाएगी कार्बोनिल के साथ मिलकर के। और बोले यूरिया, भारत में तो नैनो यूरिया का क्राइसिस है, 3500 का पैकेट जो है पड़ता है अपने पास आकर के, अब तो नैनो यूरिया के प्लांट में काम आएगा। भाई साहब सो नहीं पा रहा आजकल कौन? कोयला, क्योंकि भारत सरकार ने सपने चढ़ा दिए। इस पूरी प्रक्रिया को सिन गैस प्रक्रिया कहते हैं, और जिस माध्यम से कोयले को गैस में बदला जाता है इसे कोल गैस कहते हैं। साइंटिफिकली कई जगह पर कोल गैस के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड भी दिखाया जाता है, तो ये मीथेन भी दिखाया जाता है, वाटर वेपर भी दिखाया जाता है, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप लोगों को यह बात समझ में आ गई होगी। आप में से बहुत सारे बच्चों को ऐसा लग रहा है कि सर कोयले की तो बल्ले बल्ले हो गई, हाँ कोयले की निकल पड़ी, ठीक है ना। उम्मीद है कि आप लोगों को यह बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। कोयला, ऑक्सीजन, पानी मिला करके ये सब चीजें बनाई जाती हैं, क्लियर हो गया होगा। चलिए, Unacademy पर अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो हाँ सुबह के लिए ध्यान रखिएगा, सुबह हमारी स्पेशल क्लास चल रही है 7:30 बजे, आप उसमें प्रेजेंट हो। यूपीएससी कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो Unacademy पर इस समय Unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए 55,000 से ज्यादा बच्चे हमारे Unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उप, उप, उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसके अलावा Unacademy के प्रीलिम्स और सीसेट को आप टारगेट करके पढ़ सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में रेज ए हैंड फीचर है, यदि आप टीचर से डाउट पूछना चाहते हैं तो आप डाउट पूछ सकते हैं।
प्लस कोर्सेज में हमारे साथ आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसमें प्रॉपर तरीके से पीडीएफ प्राप्त होती है। पीडीएफ के साथ साथ आपको पूरा टेस्ट एनालिसिस होता है, टीचर से बात करने का मौका मिलता है। हमारे आइकॉनिक कोर्सेज के अंदर आप टीचर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं, सारा कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं। ये हमारे सब्सक्रिप्शन का एक और टाइप है जिसे आप आइकॉनिक के नाम से जानते हैं। एसएससी कैटेगरी के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं। मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है एसएससी के अंदर, यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।